हेलो गाइस, वेलकम तो दिस वीडियो, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कुछ इंपोर्टेंट वर्ड्स, जो कि C लेटर से स्टार्ट होते हैं, तो चली स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, पहला वर्ड हमारा, कैप्चर, कैप्चर का मतला होता है पकड़ना, अगला वर्ड यामारा, कैटेगरी, कैटेगरी का मतला होता है स्रेणी, इसके बाद का वर्ड यामारा, सर्मनी, सर्मनी का मतला होता है आउशर, यह इस समारो, नेक्स वर्ड यहमारा चैंपियन चैंपियन का मतला होता है बिजेता अगला वर्ड यहमारा सर्कुलर सर्कुलर मतला होता है गूल इसके बाद का वर्ड यहमारा सिविलाइजेशन सिविलाइजेशन का मतला होता है सब्यता नेक्स वर्ड यहमारा Collaboration Collaboration का मतलब होता है सहयोग इसके बाद का वर्ड हमारा Commence Commence का मतलब होता है आरंब करना या सुरू करना इसके बाद का वर्ड हमारा Communication Communication का मतलब होता है संचार Next वर्ड हमारा Compromise Compromise का मतलब होता है समझोता करना इसके बाद का वर्ड हमारा consequence consequence का मतलब होता है फरिणाम आगे के वर्ड देखता है next वर्ड हमारा convenience convenience का मतलब होता है सुविदा next वर्ड हमारा curriculum curriculum का मतलब होता है पाठ्खे कर्म जिसे हम इंग्लिस में syllabus भी बोलते हैं next वर्ड हमारा celebration celebration को हिंदी में बोलते है जसन इसके बाद का वर्ड हमारा challenge challenge को हिंदी में बोलते है चुनोती next वर्ड हमारा character character को हिंदी में बोलते है चरित्र इसके बाद का वर्ड हमारा connection कनेक्शन को इंदि में बोलते हैं संबंद या फिस संबद नेक्स वर्ड हमारा कंट्रिब्यूट कंट्रिब्यूट को इंदि में बोलते हैं योगदान देना नेक्स वर्ड हमारा क्यूरोसिटी क्यूरोसिटी को इंदि में बोलते हैं उस सुप्ता इसके बाद का वर्ड हमारा Corporation Corporation का मतला होता है सयो अगला important वर्ड हमारा Confirmation Confirmation को हिंदी में बोलते हैं पुस्टी करना Next वर्ड हमारा Conquer Conquer को हिंदी में बोलते हैं जीतना Next वर्ड हमारा Conversation Conversation को हिंदी में बोलते हैं बात्चीत करना इसके बाद का वर्ड हमारा Correction Correction को हिंदी में बोलते हैं सुधा करना Next वर्ड हमारा Cultivation Cultivation को हिंदी में बोलते हैं खेती करना आगे के वर्ड देखता है इसके बाद का वर्ड हमारा Curious क्यूरियस को हिंदिय में बोलते हैं जिग्यासा या फिजिग्यासू इसके बाद का वर्डे हमारा कन्विक्शन कन्विक्शन को हिंदिय में बोलते हैं डीड निश्चा या फिड डीड संकल अगला वर्डे हमारा कॉंपिटाइंस Competence को हिंदी में बोलते हैं सामर्थिय इसके बाद का वर्ड है हमारा Capable Capable को हिंदी में बोलते हैं सक्षम Next वर्ड देपते हैं इसके बाद का वर्ड है हमारा Configuration Configuration का मतला होता है आकरती या फिर विन्यास Next important वर्ड है हमारा Constant फिर बादक होना next word है हमारा controversy इसके बाद क्या word है हमारा comprehend समझना आगे के word देखता है इसके बाद क्या word है हमारा consume consume को हिंदिय में बोलता है खर्च करना या फिर उप्योग करना इसके बाद क्या वर्ड है हमारा क्रिटीक क्रिटीक का मतला होता है समिक्षा करना नेक्स वर्ड है हमारा कंट्रीगूट कंट्रीगूट को हिंदि में बोलते हैं योगदान करना नेक्स वर्ड है हमारा कॉंप्लिमेंट कॉंप्लिमेंट का मतला होता है सराना नेक्स वर्ड हमारा कॉसियस कॉसियस को हिंदी में बोलते हैं सतर्क अगला वर्ड हमारा कंटेंप्लेट कंटेंप्लेट को हिंदी में बोलते हैं बिचार करना नेक्स वर्ड हमारा कल्टिवेट कि कल्टिवेट को बोलेंगे खेती करना next word है हमारा curiosity curiosity को बुलिएग जिग्यासा इसके बात की नियोग कंड बात करना इसके बाद का वर्ण है कंबर्शम को इंदियमें बोलते हैं बोजी इसके बाद का इंपोर्टेंट वर्ड है कंडिूसीन को इंदियमें सातक सादक अगला important word हमारा Consolation Consolation का मतला होता है सांतो ना देना Next word हमारा Candlestine Candlestine का मतला होता है गुप्त या फिर hidden Next important word हमारा Conflagration Conflagration का बोलते हैं आग या फिर आग जनित Next important word हमारा Capacious Capacious को हिंगी में बोलते है विशाल इसके बाद का word हमारा Cakechophony Cakechophony का मतला होता है हला या फिर कोला हल Shoed Sarawad जिसे हम गोलते हैं Next important word हमारा Scramble Circumbent का मतला होता है टाल देना इसके बाद का important word है Compulsion Compulsion को हिंगे में बोलते हैं मजबूरी इसके बाद का important word है हमारा Sinusore Sinusore का मतलब होता है आकरसक यानि कि Attractive इसके बाद का important word है हमारा Clarification Clarification का मतलब होता है स्पस्टिकरन इसके बाद का important word है हमारा Counterpart Counterpart का मतलब होता है सहकर्मी अगला वर्ड है हमारा condemn condemn का मतलब होता है निंदा करना next important वर्ड है हमारा confluence confluence का मतलब होता है संगम यानि कि जहां दो नदियां आकर कि आपस में मिलती है या फिर हम बोल सकते हैं कि जहां दो जल रासियां आकर आपस में मिलती है उससे हम बोलते हैं संगम या फिर confluence, इसके बाद the next important word है हमारा, circumspect, circumspect का मतलब होता है सतर्प, तो दोस्तो आज के वीडियो में इतना ही, hopefully कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगता है तो आप प्लीज सस्क्राइब कर सकते हैं, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए, keep learning and God bless you all.